वान प्लस सेवन टी प्रो मेसेच सेंडिंग फैल प्रावल्म नमस्कार दोस्तो सो अगर आप सभी का तिक राज योटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लस की रिवाइस में Message sending fail problem solve के से कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर Message sending fail के problem यह भी हो सकते हैं कि इसका number invalid हो या फिर आपके mobile पे कुछ problem हुआ होगा तो उसके वज़़ज से Message sending fail होते हैं तो क्या क्या reason है जिसके वज़़ज़ से आपको यह problem आ रहा है क्या क्या solution करना है क्या क्या चेक करना होगा वह सब आपको इस वीडियो पे बताया जाएगा तो वीडियो को अन तक देखें जो भी सॉलूशन होगा उसको फोलो करें ठीक है या भी दोस्तों अगर आप किसी को मेसेज कर रहा है और वो मेसेज जो कि यहाँ पे दोस्तों सेनी नहीं हो रहा है उस तक पहुंच नहीं पा रहा है ठीक है तब ही आपको सॉलूशन करना है वीडियो शुरू करने से पहले मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पेसा कामाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पे फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम हो जाते तो आपको यह चेक करना है कि आप जो भी बंदे को मेसेज कर रहा है उसके जो नंबर है वो आपको चेक करना होगा ठीक है वो नंबर आपको चेक करना होगा कि इन वेलिट है या फिर वेलिट है ठीक है तो आपको नंबर चेक करना होगा और यह भी दोस्तों आपको कॉन्फर्म करना होगा कि उसने आपको कई ब्लोक तो नहीं किया है तो यह स सारे साथ मोबाइल पे SMS बैलेंस है या नहीं है वो भी आप चेक करें ठीक है SMS बैलेंस वगरा चेक करें और उसके बाद सोलीशन आप को क्या करना है यहाँ पर मेसेच एप क्लीक कीजिए और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे के तरफ scroll down करके आना है और आपको search करना है message app तो आपको जाना है message उसके बाद जाना है आपको storage and cache clear deliver क्लिक करके OK कर देना है उसके बाद機 करना है बेक करने के बाद आपको यहाँ परमिशन वगीरा चेक करना है make sure सारे permission को allow करें उसके बाद device को restart करें and then check करके देखें आपका problem solve हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने message sending fail problem solve कर सकते हैं अगर आपको कोई doubt रहते हैं दुबारा से कोई issue रहते हैं तो आप अपने network operator को contact करें और उनको पूछें आपको किस वज़े से यह problem आ रहा है तो आपको definitely reason बटा देगा और आपको solution बताएगा कैसे आपका यह problem solve होगा तो यह था दोस्तो message sending fail solution उमीद करते हैं आपको यह झाल